तो तुम AI और यूट्यूब से रुपए कमाना चाहते हो, पर तुम्हें पता नहीं स्टार्ट कहाँ से करना है। वेल लकी फॉर यू, तुम्हारे पास आर्या है जिसे पता है ये कैसे करना है। ये कुछ चैनल्स देखो, ये यूट्यूब पे काफ़ी बड़े चैनल्स हैं और ये करते क्या हैं? सिर्फ horror स्टोरीज रीड करते हैं। सही सुना तुमने। यही नहीं, ये चैनल्स एक लाख से दो लाख रुपए कमा रहे हैं हर महीने। अब सोचो अगर तुम और मैं मिलके ऐसे चैनल्स को टेक ओवर कर लें। वेल, आज की वीडियो में मैं तुमको पूरा प्रोसेस बताने वाली हूँ, स्टेप बाय स्टेप, स्टार्ट से लेकर एंड तक, एक फेसलेस यूट्यूब चैनल क्रिएट करने का, बिल्कुल इन्हीं चैनल्स की तरह, और वो भी सिर्फ AI tools को यूज़ करके। इसका मतलब है कि स्टोरी भी AI से बनाएंगे, ऑडियो भी AI से जनरेट करेंगे और यहाँ तक कि वीडियो के विजुअल्स भी AI से ही बनाएंगे। और बेस्ट पार्ट ये है कि तुम ऐसी वीडियोस को 2023 में मोनेटाइज कर सकते हो। अगर ये तुम्हें सुनने में अच्छा लग रहा है तो अपनी कुर्सी की पेटी बांध लो और प्रोसेस को ध्यान से समझने के लिए तैयार हो जाओ। चलो शुरू करते हैं। Horror वीडियो बनाने का प्रोसेस सीखने से पहले हम ये देख लेते हैं कि वीडियो किस तरह की बनाने वाले हैं।
और उसने फुसफुसाते हुए कहा, मेरी मदद करो। अचानक ही कमरा पीड़ित आत्माओं से भर गया। उनकी पीड़ा भरी चीखें मेरे दिमाग में गूंज रही थीं। दीवारें पास आने लगीं, छत नीचे सरकने लगी और मेरे हाथों को दीवारों से निकलती रस्सी।
दोस्तों, ये तो सिर्फ टीजर था। पूरी horror story वीडियो तुम्हें इस वीडियो के एंड में देखने को मिल जाएगी, लेकिन उससे पहले देखते हैं कि हमें ऐसी वीडियोस बनानी कैसे हैं। सबसे पहले हमें एक यूट्यूब चैनल क्रिएट करना है। चैनल के नाम के लिए हम चलते हैं ChatGPT के पास। ChatGPT से simply ten best scary Hindi YouTube channel के नाम पूछ लेते हैं। हाँ, हॉन्टेड नाइट्स नाम अच्छा लग रहा है। चैनल का नाम मिल चुका है। अब हमें चैनल का लोगो और बैनर क्रिएट करना है। इसके लिए हम यूज़ करेंगे एक बहुत ही बेहतरीन AI इमेज जनरेटर टूल जिसका नाम है Leonardo AI। Leonardo की वेबसाइट पे जाकर AI इमेज जनरेशन पर क्लिक कर देना है। यहाँ लोगो के लिए सही डायमेंशन सेलेक्ट कर लेनी है और स्केरी यूट्यूब लोगो सर्च कर लेना है। और ये आ गए शानदार चार ऑप्शंस चैनल के लोगो के लिए। मुझे ये वाला काफ़ी अच्छा लग रहा है। इसी तरह चैनल का बैनर भी जनरेट कर लेंगे। बैनर के लिए विड्थ बढ़ा देनी है और हाइट कम कर देनी है। ये देखो, बन गया मस्त यूट्यूब चैनल का बैनर सिर्फ दो मिनट में। इतनी जल्दी तो मैगी भी नहीं बनती। अब हमें इस इमेज को कैनवा के किसी भी सैंपल यूट्यूब बैनर टेम्पलेट पे ऐड कर देना है। यहाँ अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग चेंजेस कर लेने हैं और बैनर तैयार है। लोगो और बैनर को अपडेट कर देते हैं।
और ये देखो, एक FACELESS YouTube CHANNEL का पेज तैयार हो गया है। अब बस वीडियो बनाना सीखना है, वो भी AI की हेल्प से बहुत ही ईजिली किया जा सकता है। सबसे पहले हमें चाहिए एक शानदार सी horror story जिसको सुन के लोगों के पसीने छूट जाएं। इसके लिए हम चलेंगे, सही पहचाना तुमने, ChatGPT के पास। ChatGPT से तुम्हें पूछना है कुछ इस तरह, Write me an original, scary and captivating 300-word horror story on haunted house in the first person perspective. ये आ गई स्टोरी और अब हमें चाहिए इसके लिए विजुअल्स। उसके लिए भी हम ChatGPT का ही यूज़ लेंगे। ChatGPT को बोल देते हैं इस स्टोरी को पार्ट्स में डिवाइड करने के लिए। अब इन्हीं सीन डिस्क्रिप्शन का यूज़ करके हम इमेजेस जनरेट करेंगे और उसके लिए एक बार फिर से चलते हैं Leonardo AI के पास। तुम्हें सिंपली इन डिस्क्रिप्शन को लेना है, थोड़ा बहुत अपडेट कर देना है और बाकी का काम Leonardo AI कर देगा। ये देखो आ गई मस्त इमेजेस। ऐसे ही एक एक करके सारी इमेजेस जनरेट कर लेनी है। और हाँ, एक बात का ध्यान रखें कि इमेज के डायमेंशंस 1280 बाय 720 पिक्सल्स रखने हैं। इमेजेस तो रेडी हैं, पर अगर तुम इन इमेजेस को और इफेक्टिव बनाना चाहते हो तो उसके लिए मेरे पास एक और AI टूल है, Leiapix। इस टूल की हेल्प से तुम इन इमेजेस में हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल और अलग-अलग टाइप के मूवमेंट्स डाल सकते हो, वो भी एकदम फ्री में। तुम्हें सिर्फ इमेज को इस प्लेटफॉर्म पर अपलोड कर देना है और तुम्हारी स्टिल इमेजेस कन्वर्ट हो जाएंगी ऐसी मूव करती हुई वीडियोस में। अब एक एक करके सभी स्केरी इमेजेस में ऐसे मूवमेंट्स डाल देते हैं। इन एनिमेशन की स्टाइल और स्पीड राइट साइड में दिए हुए पैनल से कंट्रोल की जा सकती है। हमारे विजुअल्स अब रेडी हो चुके हैं, स्टोरी भी जनरेट हो गई है। पर अगर आप हिंदी स्टोरी बनाना चाहते हैं तो सिंपली ChatGPT से जनरेटेड स्टोरी को गूगल ट्रांसलेटर से हिंदी में कन्वर्ट कर लेना है। इसमें थोड़े बहुत अपडेट कर देने हैं और आपकी हिंदी horror story रेडी है। दोस्तों, horror वीडियो की स्टोरी और विजुअल्स रेडी है, बस अब ऑडियो जनरेट करना बाकी है। उसके लिए भी हम एक AI टूल ही यूज़ करने वाले हैं जिसका नाम है Eleven Labs। ऑडियो जनरेट करने के लिए इससे अच्छा टूल तुम्हें नहीं मिल पाएगा। इसकी प्रोग्रेस देख के लग रहा है कि वो दिन दूर नहीं जब लोग अपना माइक देंगे कबाड़ी वाले को और AI से ही वॉइस जनरेट करवाएंगे।
इसको यूज़ करना बहुत ही सिंपल है। इधर तुम्हें एक शानदार सी वॉइस सिलेक्ट कर लेनी है और स्टोरी को टेक्स्ट में डालकर वॉइस जनरेट कर लेनी है। ये एग्जाम्पल लाइन सुनो।
विजयनगर के अंत में स्थित पुराना जीर्ण शीर्ण घर हमेशा मेरे लिए जिज्ञासा का स्रोत रहा है। एक ठंडी चांदनी रात में यही जिज्ञासा मुझ पर हावी हो गई।
है ना अमेजिंग वॉइस। ऐसे ही पूरी स्टोरी की ऑडियो जनरेट कर लेनी है। दोस्तों, horror स्टोरीज का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है बैकग्राउंड म्यूजिक और साउंड इफेक्ट्स। बैकग्राउंड म्यूजिक के लिए मुझे एक काफ़ी बेहतरीन वेबसाइट मिली है जिसका नाम है चोसिक डॉट कॉम। यहाँ पे तुम्हें हर टाइप का रॉयल्टी फ्री म्यूजिक मिल जाएगा। यहाँ मैंने horror म्यूजिक सर्च किया और मुझे ये बैकग्राउंड म्यूजिक मिल गया जो काफ़ी डरावना है। साउंड इफेक्ट्स के लिए तुम यूट्यूब से ही कॉपीराइट फ्री साउंड्स डाउनलोड कर सकते हो। अब एक अच्छी वीडियो बनाने की सारी सामग्री तैयार है, बस कढ़ाई में डाल के तड़का लगाना है। वो कढ़ाई का काम यहाँ कैनवा करने वाला है। सारी इमेजेस, वीडियोस और ऑडियो को कैनवा पर अपलोड कर देना है। अपलोड करने के बाद पेज पर एक एक करके इमेजेस और ऑडियो को ऐड कर देना है। इमेजेस का टाइम ऑडियो के अकॉर्डिंग सेट कर देना है और वीडियो छोटी है तो same video multiple times add कर देनी है। ऑडियो और वीडियो को सिंक में लाने के बाद बैकग्राउंड स्कोर ऐड कर देना है। साथ ही साउंड इफेक्ट्स भी ऑडियो के अकॉर्डिंग सेट कर देना है। और ये हमारी horror वीडियो तैयार है। चलो फाइनल वीडियो देखते हैं।
विजयनगर के अंत में स्थित पुराना जीर्ण शीर्ण घर हमेशा मेरे लिए जिज्ञासा का स्रोत रहा है। एक ठंडी चांदनी रात में यही जिज्ञासा मुझ पर हावी हो गई। मैं सुनसान सड़क पर धीरे धीरे आगे चला गया। मेरे कदमों की आहट सन्नाटे में गूंज रही थी। मैं घर के चरमराते दरवाजे को देखकर डर रहा था। एक धीमी भयानक चीख के साथ वह दरवाजा खुल गया, मानो मुझे अंदर आमंत्रित कर रहा हो। जैसे ही मैंने दहलीज पार की, मैं डर से कांपने लगा। फटे हुए पर्दों से छनकर आती हुई चांदनी सफेद चादर में लिपटे धूल भरे फर्नीचर को उजागर कर रही थी। दीवारों पर उदास आंखों वाले पूर्वजों की पेंटिंग लगी हुई थी। जैसे ही मैं खोजबीन कर रहा था, उनकी निगाहें मेरा पीछा कर रही थीं। मैं चरमराती हुई सीढ़ियां चढ़ गया। तभी अचानक किसी के रोने की आवाज सुनकर मैं रुक गया। आवाज का पीछा करते हुए मैं अंधेरे कमरे में पहुंचा। मेरा दिल तेजी से धड़कने लगा। वहां मैंने उसे देखा, लंबे उलझे हुए बालों वाली एक आकृति। उसकी आंखें खाली और खोखली थीं।
वह मेरी ओर तैरती हुई आई। उसका फटा हुआ गाउन धुएं के गुच्छों की तरह पीछे लटक रहा था। जैसे ही वह आगे बढ़ी, मेरी आवाज ही नहीं निकल पाई। उसकी बर्फीली उंगलियां मेरी त्वचा को छू रही थीं। उसकी आंखों में निराशा भर आई और उसने फुसफुसाते हुए कहा, मेरी मदद करो। अचानक ही कमरा पीड़ित आत्माओं से भर गया। उनकी पीड़ा भरी चीखें मेरे दिमाग में गूंज रही थीं। दीवारें पास आने लगीं, छत नीचे सरकने लगी और मेरे हाथों को दीवारों से निकलती रस्सियां जकड़ने लगीं। मैं उनकी पकड़ से बचने के लिए संघर्ष कर रहा था। मैं बहुत घबरा गया और तभी अचानक मेरी नींद खुलती है। मैं भोर में उठा, हाँफ रहा था, पर अपने बिस्तर पर सुरक्षित था। मुझे राहत हुई कि ये सिर्फ एक सपना था।
दोस्तों, आशा है तुम्हें ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर तुम रेगुलरली ऐसी वीडियोस बना के अपने चैनल पर डालोगे तो डेफिनेटली तुम यूट्यूब से अच्छे रुपए कमा सकते हो। मिलते हैं अगली वीडियो में, पर उससे पहले वो नीचे दिया हुआ लाल सब्सक्राइब का बटन दबाना मत भूलना। धन्यवाद।